नमो नारायण दोस्तों, सबसे पहले पिछले वीडियो को इतना सारा प्यार देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज हम बात करने वाले हैं कर्क राशि और उससे जुड़े हुए मंत्र के बारे में, जो आपकी लाइफ को एक पॉजिटिव चेंज दे सकता है और कमाल का चेंज दे सकता है। हमने इस चीज़ को पिछले वीडियो में भी डिस्कस किया था जब मैंने मिथुन राशि मतलब कि जेमिनाई के बारे में बात की थी और काफ़ी सारी डिटेल्स सिमिलर होगी, तो हम बहुत ही क्विकली इसको रिकैप कर लेते हैं कि बारह राशियाँ होती हैं और हर चंद्र राशि का स्वामी एक ग्रह होता है या एक देवता होते हैं और इसके बीज मंत्र का ध्यान करने से आप उस राशि के देवता को बहुत ही पावरफुल बनाते हैं, आप उनके एनर्जी को प्रवोक करते हैं। तो इसके लिए आपको अपने चंद्र राशि को जानने की आवश्यकता है, जो आप किसी भी एस्ट्रोलॉजर, किसी भी ज्योतिषी के हेल्प से आप जान सकते हैं। और जैसे ही आपको अपनी चंद्र राशि का पता चलता है, आप उससे संबंधित राशि बीज मंत्र का उपयोग शुरू कर सकते हैं। तो हम इस चीज़ के बारे में थोड़े से डिटेल में जान लेते हैं। यहाँ पर आपको एक चीज़ पता होना बहुत इंपॉर्टेंट है कि चंद्र राशि का मतलब मून साइन होता है, जो कि सन साइन से अलग है। अब यहाँ जितने भी लोग cancer सन साइन को लेकर के आए हैं, यहाँ हम बात कर रहे हैं चंद्र राशि के बारे में, मतलब कि मून साइन। यह सन साइन से अलग होता है। कर्क या cancer सन साइन ये वो लोग होते हैं जिनका डेट ऑफ बर्थ जून ट्वेंटी सेकेंड से लेकर जुलाई ट्वेंटी सेकेंड तक के बीच में होता है। लेकिन अपनी मून साइन को जानने के लिए या चंद्र राशि को जानने के लिए आपको किसी ज्योतिषी से मिलना होगा शायद, या फिर आप किसी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर भी अपने डेट ऑफ बर्थ और टाइम को डाल करके पता कर सकते हैं। कर्क राशि के जो जातक होते हैं, जो कर्क राशि वाले लोग होते हैं, उनका जो स्वामी ग्रह है वह चंद्रमा है और इसलिए इस राशि को जल तत्व की राशि माना जाता है। आमतौर पर देखा गया है कि ये लोग काफ़ी इमोशनल होते हैं, बहुत भावनात्मक होते हैं, दिलदार आप कह सकते हैं ऐसे लोगों को। हिंदू जो एस्ट्रोलॉजी है उसके अनुसार कर्क राशि चौथी राशि है और इसका जो विशेष मंत्र है वह कर्क राशि के जन्म वालों के लिए होता है। इस मंत्र के जाप से आप धन और सुख को आकर्षित कर सकते हैं, आपको उसको आकर्षित करने में हेल्प मिलती है और इससे मैरिड लाइफ में भी जो भी प्रॉब्लम्स है उसको आप सॉल्व कर सकते हैं। यह मंत्र शत्रुओं को परास्त करने में भी, जो भी आपके एनिमीज हैं, जिस भी तरह के जो भी आपको लोग ऑब्स्टिकल्स कर रहे हैं लाइफ में, उनसे भी पार पाने में ये हेल्प करता है और आपको स्पिरिचुअल ग्रोथ भी देता है। तो चलिए हम बात करते हैं कि यह कौन से चार शब्द हैं। कर्क राशि के बीज मंत्र में चार शब्द हैं, ओम ऐं क्लीं श्रीं। तो ये चार शब्द हैं और अब क्योंकि आप अगेन इस शब्द को जान चुके हैं इन चारों को, तो आप यहाँ पर पॉज कर सकते हैं। पर अगर आप इस बारे में जानना चाहते हैं कि ये सारे शब्द आपको कैसे हेल्प करने वाले हैं, कैसे पढ़ना है और आप एक्चुअली इन शब्दों का यूज़ करके किन से कनेक्ट हो रहे हैं, तो थोड़ी देर वीडियो में और बने रहें। जो हमने लास्ट वीडियो बनाया था जेमिनाई के बारे में, उससे सिर्फ यहाँ पर एक शब्द का अंतर है, सिर्फ एक बीज मंत्र का अंतर है। अदरवाइज हम सारे उन्हीं भगवान को, उन्हीं शक्तियों को कॉल कर रहे हैं। तो चलिए अब जल्दी से इसको डिस्कस करते हैं। जो पहला शब्द है ओम, यह ब्रह्मांड का बहुत ही स्ट्रॉन्ग शब्द है। इसे ब्रह्मांड की ध्वनि के रूप में माना जाता है।
इससे हम ऐसा कहते हैं कि हम ब्रह्मा सृष्टिकर्ता, विष्णु जो कि पालक हैं और महेश जो कि संहारक हैं, इन तीनों के ध्वनि के रूप में इन्हें माना जाता है। इसे त्रिमूर्ति के प्रतीक के रूप में माना जाता है। ओम पूर्णता के भाव को उत्पन्न करता है। ओम तीनों वेदों का भी प्रतीक है, ऋग्वेद, सामवेद और यजुर्वेद। aim बीज मंत्र माँ सरस्वती का बीज मंत्र है, जो कि ज्ञान, बुद्धि और कला की देवी है। तो इस मंत्र के जाप करने से, सिर्फ इस शब्द के जाप करने से जो भी व्यक्ति हैं वो जिस भी फील्ड में प्रोग्रेस पाना चाहते हैं, इस मंत्र के जाप से वो अपने अपने फील्ड में, अपने क्रिएटिव फील्ड में प्रोग्रेस पा सकते हैं। हर मंत्र का अपना एक खास एनर्जी होता है, तो aim बीज मंत्र आपको किसी भी क्रिएटिव फील्ड में प्रोग्रेस पाने में हेल्प करता है। जो थर्ड वर्ड है kleem, यह kleem बीज मंत्र भगवान कृष्ण को कॉल करने के लिए होता है। kleem बीज मंत्र भगवान कृष्ण के आकर्षण की गुणवत्ता से जोड़ा जाता है उसे। kleem का जाप हमें अपने जीवन में जो भी हमारे aim है, जो भी हमारे एम्बिशंस हैं, अपने लक्ष्य को लक्ष्य तक पहुंचने में हेल्प करता है। ये बहुत ही डीप स्पिरिचुअल भक्ति से भी जुड़ा हुआ होता है और इस मंत्र का जाप करने से आप बहुत ही हैप्पी, अंदर से बहुत ही कंटेंट फील करेंगे। आपके दिल को ये बिल्कुल प्यार से भर देगा। और फाइनली जो चौथा वर्ड है वह है shreem. shreem महालक्ष्मी मंत्र है, जो कि धन और समृद्धि की देवी है। इस मंत्र का जाप करने से व्यापार में सफलता, धन में सब, धन आपको मिलता है, जो भी मटेरियलिस्टिक प्रॉपर्टीज है आप उसको पाते हैं। किसी भी तरह के कंफ्यूजन से आप बाहर निकलते हैं और किसी भी तरह की बीमारी से भी आपको निकलने में हेल्प करता है। ये मंत्र इतना स्ट्रांग है कि आपके अगल बगल में जो भी नेगेटिविटी है या फिर किसी भी तरह की बुराई है उससे भी आपको बचाता है, उससे भी आपको सुरक्षा करता है। जो भी लोग जिनकी भी राशि कर्क है, मतलब कि cancer है, जिनकी भी मून साइन मतलब कि चंद्र राशि कर्क या cancer है, आप लोग इस मंत्र को आराम से जाप कर सकते हैं। इस मंत्र के जाप से कुछ सर्टन चीज़ें अचीव करना बहुत इजी हो जाता है। यह आपको एक बहुत ही अच्छी पर्सनालिटी देता है और आपके हेल्थ को इम्प्रूव करता है। आपके ज्ञान, अब क्योंकि ये माँ सरस्वती का मंत्र है, आपके ज्ञान और कौशल में वृद्धि होती है। आप जिस भी फील्ड में हैं, अगर आप किसी क्रिएटिव फील्ड में है, किसी ऐसे फील्ड में है जहाँ पर आपके इंटेलेक्ट की ज़रूरत है, तो उस चीज़ में आप प्रोग्रेस करते हैं। आपका भाग्य अच्छा हो जाता है क्योंकि ये स्वयं कृष्ण भगवान का मंत्र है और क्यों आपके दिल को भी प्यार से भर देता है और आपके किसी भी तरह के आपके आकर्षण को इंक्रीज करता है। यह आपके अगल बगल की रिलेशनशिप को भी इम्प्रूव करने में हेल्प करता है। तो जिन लोगों को भी शादी करने की इच्छा है या फिर इनके भी मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम हो रहा है या फिर जो भी आपके लव रिलेशनशिप्स हैं उसमें जिस भी तरह की इम्प्रूवमेंट चाहिए, अगर वो आपके लिए सही है तो वो इम्प्रूव होगा, अगर सही नहीं है तो शायद वो टूट भी सकता है, ये डिपेंड करता है। तो उस तरह के सारे लव रिलेशनशिप्स को भी ये हैंडल करने में हेल्प करता है। क्योंकि ये माँ लक्ष्मी का मंत्र भी इसमें है, तो आपको जितने भी धन संबंधी जो भी प्रॉब्लम्स हैं, जो भी चिंताएं हैं, उन सब का समाधान होगा। व्यापार में सफलता होगी और धन में वृद्धि होगी। शत्रुओं को परास्त करने में यह मंत्र सहायक है।
एंड ओवरऑल किसी भी तरह की ज्योतिष रिलेटेड, एस्ट्रोलॉजी रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो भी इस मंत्र से वो सारी चीज़ें सॉर्ट आउट होंगी। कर्क राशि का जप करने का कोई भी एक यूनिक टाइम नहीं है। यह मंत्र किसी भी टाइम बॉन्डेज के बियॉन्ड है, मतलब आप इसे कहीं भी बैठकर किसी भी डायरेक्शन में फेस करते हुए और किसी भी समय इसका जाप कर सकते हैं। इस मंत्र को जाप करने के लिए जो बेस्ट है वो है 11 बार, 108 बार या 1008 बार। कर्क राशि के जाप से जन्मे लोगों को बहुत सारे लाभ हो सकते हैं, जैसे कि self growth, good health, intellect, knowledge, इन सारी चीज़ में इंक्रीज, मनी एंड सक्सेस ये आपको मिलेगा। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो फिर प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा और नेक्स्ट आप किस राशि के बारे में जानना चाहते हैं उसके बारे में बताइएगा एंड प्लीज़ सजेस्ट आप किस तरह की वीडियोस देखना पसंद करेंगे। Thank you for watching.